bade din को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। बड़े दिन के दो मतलब निकल सकते हैं। एक तो मान लीजिए आपने बहुत ज़्यादा काम किया है, आज आपका बहुत लंबा दिन हुआ है, तो उसको आप एक बड़ा दिन कह सकते हैं। और दूसरा बड़ा दिन जो है वो 21 जून के दिन को माना जाता है, यानी कि जिस दिन सबसे बड़ा दिन होता है और रात सबसे छोटी होती है, तो उस दिन को भी बड़ा दिन कहते हैं। यह आमतौर पर 21 जून को होता है। तो दोनों बड़े दिन के लिए इंग्लिश में क्या कहते हैं मैं आपको बता देता हूँ। जो आपका बड़ा दिन हो, लंबा दिन हो, तो उसको आप big day, a hectic day या अ लॉन्ग डे कह सकते हैं। इसके अलावा जो एस्ट्रोनॉमिकली बड़ा दिन होता है, यानी कि 21 जून का जो दिन होता है, उसको आप summer solstice कह सकते हैं, यानी कि the summer solstice is the longest day of the year and also known as estival solstice और मिड समर। इसे आप मिड समर डे भी कह सकते हैं या एस्टिवल solstice भी कह सकते हैं। It occurs when one of the Earth's pole is tilted the farthest towards the sun, यानी कि हमारे पृथ्वी का जब एक पोल जो है वो पूरी तरीके से या सबसे ज़्यादा सूर्य की तरफ झुका हुआ होता है, तो उस दिन ये जो है सबसे बड़ा दिन होता है। और इसको एस्टिवल solstice या midsummer भी आप कह सकते हैं या summer solstice भी कह सकते हैं। ये जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हर कोई बड़े दिन की तैयारी कर रहा था, यहाँ पर बड़े दिन का मतलब है जो किसी की ज़िंदगी का बड़ा दिन हो, यानी कि मान लीजिए किसी के कोई इवेंट बड़ा होना है या कोई शादी किसी के लिए बड़ा दिन हो सकता है, तो उस तरीके के बड़े दिन को आप Big day कह सकते हैं। तो आप कह सकते हैं everyone was getting ready for the big day, everyone was getting ready for the big day. या अगर आप ये कहना चाहें कि वे बड़े दिन का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तो आप कह सकते हैं they are eagerly waiting the big day.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।